देशनीति केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दर्शकों आपका स्वागत है, मैं हूं आपके साथ राशिद ज़हीर। जुमले जुमले रह जाते हैं और पता भी जब चलता है जब चरितार्थ होते हैं, साबित होते हैं। लेकिन आपकी और मेरी आदत है जुमलों में आ जाना। वजह मालूम है क्या है? हमारी नीयत और हमारी सेल्फ कॉन्शियस कहीं ना कहीं तांत्रिकों के, डॉक्टर्स के, झोला छाप लोगों के अंडर में आने का हमारा इतिहास रहा है। आपको एक चीज़ बता दी जाती है, आप सोचते हैं ये बात बिल्कुल ठीक कह रहा चूंकि ये मेरे मन के मुताबिक है। मैंने ये बात क्यों कही है? भारतीय जनता पार्टी ने युवाओं को आगे लाने की बात की गई, इतनी उम्र से ऊपर को टिकट नहीं दिया, दिया जाएगा, इतनी उम्र के लोगों को नया खून, नया जोश, नया जवान भारत की तकदीर को बदल देगा। मैं बहत्तर तिहत्तर का हो जाऊं, मैं दो हज़ार सैंतालीस तक प्रोग्राम बना सकता हूं, कोई गारंटी नहीं है दो हज़ार उनतीस के बाद भी अगर आ गए प्रधानमंत्री जी बने, किसी की हिम्मत नहीं है पूछने की। लेकिन बाकी लोगों पे ये एक मैसेज दिया गया था, नए जवानों से, हमारे यहाँ इतना जवान है, अरे जवान हमारे यहाँ है, मालूम है क्या है, पच्चीस साल से नीचे का बयालीस फीसद बेरोजगार हो चुका है, जॉब तलाश रहा है। अभी रिसेंटली हुआ था। मैं क्यों सुना रहा हूं, मध्य प्रदेश का चुनावी रण जीतना है साहब, और वो चुनावी रण जीतने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, अपने उन जुमलों से भी पीछे हटा जा सकता है। क्या हुआ है, बात युवाओं को आगे लाने की, तवज्जो साठ प्लस को। BJP ने उन्यासी में से तेईस टिकट वरिष्ठ नेताओं को दिए, पिचहत्तर साल के जगन्नाथ को भी उम्मीदवार बनाया। अभी तीन लिस्ट जारी हुई हैं। एक साहब मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ रहे थे कि तीसरी लिस्ट कहां से आ गई, अब देख लीजिए, देख लेगा वो। उनतीस की एक लिस्ट आई थी, उनतीस की एक लिस्ट आई थी उम्मीदवारों की भारतीय जनता पार्टी के मध्य प्रदेश में, और एक बाद में आई थी, तो एक आदमी की लिस्ट को तीसरे कहा जाएगा, बात खत्म। अब हुआ क्या है जनाब, पहली उनतीस लिस्ट में क्या हुआ, अखबार लिखता है कि मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए प्रत्याशियों की तीन सूचियां उन्यासी टिकट दे दिए गए हैं। अभी तो और देने बाकी है ना दो सौ तीस, अभी तो तीन ही लिस्ट आई है, उसके अंदर तीस परसेंट ऐसे हैं जो बूढ़े हैं, उनको टिकट दे दिया। जात पात, धर्म, मजहब, पंथ, ये सब कुछ देख करके ऐसा साधना है, आदिवासियों को टिकट देना है और एससी को टिकट देना है, और तमाम ठाकुर जाति और बनिया जाति और, और उत्तर प्रदेश में एक मुसलमान को भी टिकट दे, वहाँ राजस्थान में अगर यूनुस खान को दिया तो दिया, तो सब जगह देना है, हमें जीतना है किसी भी सूरत में, क्योंकि दो हज़ार चौबीस में डंका बजाना है फिर दोबारा से। चलिए, तो उन्यासी में से तीस प्रतिशत टिकट उन लोगों को दिए हैं जिनकी उम्र साठ साल या उससे भी ज़्यादा है। ये अनुपात पिछली बार से भी ज़्यादा हुआ है, पहले दिए थे छप्पन, अब के दिए हैं साठ। ऐसे में भाजपा के युवाओं को ज़्यादा मौके देने की बात पर सवाल उठ रहे हैं। कौन उठा रहा सवाल?
अखबार से पूछो कौन उठा रहा सवाल। पार्टी में हिम्मत है किसी की उठा दे मोदी जी की बात पर सवाल? पिछहत्तर साल के ऊपर को देंगे वो तो टिकट, रोक लो, कौन रोको, कौन रोकेगा? एक आईएएस अधिकारी थे हमारे शहर में, उन दिनों यही बात चल रही थी कि आधा गिलास पानी पियो, आधा खाली रखो और उम्र में ये करो। वो आईएएस अधिकारी जो थे उनके पास हम बैठे थे, वो भी नौजवान से थे। तो हमने कहा साहब मोदी जी ने कहा है, पीछे फोटो लगी हुई थी। कह रहा साहब एक बात तो बताइए, मोदी जी ने कह दिया युवाओं को सबसे पहले तो झुटलाना है अपने बड़ों को। हम लोग, मैं अपने फादर को झुटला कैसे सकता हूं उसके तजुर्बे को? नेता का मतलब, हालांकि देखिए मैं अलग बात कर रहा हूं, युवाओं के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन युवाओं को तो आप बेरोजगारी की लाइन में लगाते हैं साहब, टिकट की लाइन में तो आप बूढ़े लोगों को चुन रहे हैं। देखिए आप, चलिए वो वाली बात मैं बताऊंगा कि क्या हुआ था, लेकिन सुनिए, भाजपा ने युवाओं को देने की बात की थी। राजनीतिक विश्लेषकों का कहना है कि पार्टी हर हाल में चुनाव जीतना चाहती है, कोई रिस्क नहीं ले रही है, केवल जिताऊ उम्मीदवार ही क्राइटेरिया है। यही वजह है वरिष्ठ नेताओं को वापस मैदान में लाया जा रहा है। युवाओं की बात करें तो 79 में 17 ही टिकट दिए हैं अभी, ठीक है जनाब। अब ये तस्वीर देखिए, ये कौन है? Jagannath Singh Raghuvanshi, इन्हें चंदेरी से टिकट दिया है। अब तक घोषित में 79 में इनकी उम्र कितनी? जीत के लिए 75 साल वालों को मैदान में उतारा है। इन्होंने लिखा कि 75 साल के Jagannath Singh Raghuvanshi को BJP ने चंदेरी से उम्मीदवार बनाया। ऐसे में BJP में उम्र का कोई पैमाना टिकट वितरण में नहीं रखा गया है। जो नेता पैंसठ पार के हैं वो भी इस उम्मीद में है कि जब 75 साल वालों को मिल गया तो हमें क्यों नहीं मिलेगा। बात उनकी कायदे की है। पहली लिस्ट देख लीजिए, इनकी क्लासें भी बताऊंगा आपको। चंदेरी से ये तस्वीर देख ली थी, Jagannath Singh Raghuvanshi, एक कम सत्तर के सुरेंद्र सिंह हैं चित्रकूट से, 69 के फिर मधु वर्मा है, अड़सठ की ये हैं, इनकी सबकी तालीम भी देख लीजिए, देख लीजिएगा। एक पांचवीं पांचवी है कालू सिंह राठौर, चौंसठ साल के हैं, धर्मपुरी से उन्हें टिकट दिया गया है। ये पहली लिस्ट की बात है आपकी। दूसरी लिस्ट में आ जाइए, इकहत्तर के दुर्गालाल विजय श्योरपुर से, फिर नीचे आ जाइए 69, 67, छियासठ, छियासठ, ये ग्यारहवीं पास में एक बासठ साल के हैं नत्थन सिंह, जुन्नार देव से टिकट दिया गया है इनको। अब वह फिर बाकी उनका भी दिया गया है सब। तो दर्शकों बात यह है कि जब आप जुमला दे रहे थे कि जो युवाओं के हाथ में शेयर देश की बागडोर दे के देश को जवान बना दिया जाएगा, यहाँ तो आप बूढ़े लोगों को ला रहे हैं साहब। फिर वो जुमला क्यों दिया गया था? क्या वो जुमला ही था? चुनाव जीतना मेन मेन क्राइटेरिया है, यही तो लिखता है अखबार आपके। फिर इसका मतलब सारे जुमले ही हो रहे हैं, सवाल ये नहीं उठना नहीं उठना चाहिए क्या? दो लाख, दो करोड़ नौकरियां, पंद्रह लाख, वो सारी चीज़ें याद है नहीं? बहरहाल मैं आपको रिमाइंड कराना आया था प्यारे दर्शकों कि यहाँ इस जीत में, इस रण में साम दाम दंड भेद कुछ भी हो, मेन मकसद है जीत। पिछहत्तर साल का बूढ़ा आ जाए या साठ पैंसठ साल का प्रौढ़, प्रौढ़ भी नहीं कह सकते, उसे भी बूढ़ा कहेंगे, या हम भी बहत्तर तिहत्तर के प्रधानमंत्री और फिर प्रधानमंत्री और फिर प्रधानमंत्री।
यहाँ पर कुछ नहीं। हाँ, जब हम भाषण देंगे वहाँ पर तो हम भाषण ऐसा ही देंगे कि आप कहोगे सब कुछ चंगा सी। आपको खबर कैसी लगी अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। नेक्स्ट टाइम मैं किसी खबर के साथ आता हूँ। जय हिंद।